हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? Welcome back to Job University. मैं हूं प्रकाश। बहुत सारे कैंडिडेट्स ESIC MTS के रिगार्डिंग पूछ रहे थे टोटल कितने कैंडिडेट्स फेज वन यानी कि प्रीलिम्स के लिए अपीयर हुए थे, तो इसके रिगार्डिंग एक ऑफिशियल आरटीआई रिप्लाई आ चुकी है। तो आइए जानते हैं आरटीआई रिप्लाई में क्या क्या उन्होंने बताया है। देखिए, इस आरटीआई रिप्लाई की एक कॉपी मैंने टेलीग्राम चैनल पर डाली हुई है। टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो आप वहां जाकर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो एंड आरटीआई की रिप्लाई देख सकते हो। अगर बात करें ESIC MTS phase one की, जैसा कि आरटीआई रिप्लाई में उन्होंने बताया है, तो total two lakh thirty five thousand one hundred ninety six candidates appear हुए थे, जबकि total three lakh eighty seven thousand four hundred fifty four candidates ने फॉर्म को फिल किया है। तो आप यहाँ से देख सकते हो केवल सिक्सटी परसेंट कैंडिडेट्स ही एक्चुअली एग्जाम देने पहुंचे। और आरटीआई में ESIC से और भी कुछ क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो उसके आंसर्स मैं आपको बताता हूँ उन्होंने क्या रिप्लाई दिया है। तो ESIC UDC phase three के डेट्स के बारे में पूछा गया था, जिसके बारे में उन्होंने बताया है कि अभी कोई डेट फिक्स नहीं की गई है। ESIC MTS phase two के रिगार्डिंग पूछा गया था कि इसकी एग्जाम कब होगी, यानी कि MTS मेंस एग्जाम कब होने वाली है, तो उसको रिगार्डिंग उन्होंने रिप्लाई किया है कि फिफ्थ जून को एग्जाम होगी। जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी इन्फॉर्म किया हुआ है, ESIC MTS mains की एग्जाम फिफ्थ जून को होने वाली है, तो उसके अकॉर्डिंग ही आपको प्रिपरेशन करना है, तैयारी करनी है। और ESIC SSO phase one यानी कि ESIC SSO prelims के रिगार्डिंग पूछा गया था कि किस डेट को एग्जाम होगी, तो अभी तो एडमिट कार्ड वगैरह रिलीज हो ही चुकी है, तो इलेवेंथ जून को एग्जाम होने वाली है। और इसके रिगार्डिंग मैंने आपको ऑलरेडी इन्फॉर्म किया था कि इलेवेंथ जून को एग्जाम होगी ESIC SSO prelims की, तो उम्मीद है आप अच्छे से आप, आपने तैयारी किया होगा। और एक और क्वेश्चन पूछा गया था कि टोटल कितने एप्लीकेशंस रिसीव हुए हैं ESIC SSO के लिए, तो total one lakh seven thousand two hundred twenty one valid applications हैं जो रिसीव किए गए हैं। इस आरटीआई रिप्लाई की एक फोटो मैंने टेलीग्राम चैनल पर डाली हुई है, तो आप वहां जाके आरटीआई रिप्लाई देख सकते हो। और देखिए, अभी ESIC steno की रिजल्ट आ चुकी है, ESIC SSO की एडमिट कार्ड आ चुकी है फेज वन के लिए। अभी ESIC UDC mains की रिजल्ट की हम वेट कर रहे हैं, साथ ही साथ ESIC MTS prelims के रिजल्ट की वेट कर रहे हैं। और जैसा कि आरटीआई रिप्लाई में उन्होंने बताया कि फिफ्थ जून को ESIC MTS की मेंस एग्जाम होने वाली, यानी कि फेज टू होने वाला है। तो अभी से लेकर लगभग टेन टू फिफ्टीन डेज का ही समय आपके पास है और इसी में आपको तैयारी करनी है, प्रिपरेशन अच्छे से करना है। और अगर बात करें रिजल्ट की, तो ESIC MTS prelims की रिजल्ट आपको इस वीक या नेक्स्ट वीक तक देखने को मिल जाएगी, क्योंकि टाइम बहुत कम है, तो आप तैयारी करते रहो। बहुत सारे कैंडिडेट्स पूछ रहे थे कि सर MTS मेंस के लिए तैयारी करें या फिर रिजल्ट की वेट करते रहे, तो ऐसा आपको नहीं करना है कि आप रिजल्ट की वेट करते रहो, आप तैयारी करते रहो, प्रिपरेशन करते रहो। ऐसा नहीं है कि आप अगर प्रिपरेशन कर रहे हो, तैयारी कर रहे हो तो इससे आपको कोई नुकसान होने वाला है, क्योंकि आगे और भी बहुत सारे एग्जाम्स आने वाले हैं, तो उन सब में आपको इसका फायदा मिलेगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया हो कि MTS मेंस की एग्जाम अगर फिफ्थ जून को जैसे होने वाली है, तो जो जनरल अवेयरनेस का सेक्शन रहेगा या फिर जो करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, मैक्सिमम क्वेश्चंस जून के पहले के जो टू मंथ्स है उससे पूछे जाएंगे, यानी कि अप्रैल एंड मई से पूछे जाएंगे। तो अप्रैल मंथ की मंथली पीडीएफ मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाली हुई है, वहां से आप अप्रैल मंथ की मंथली पीडीएफ कंप्लीट कर सकते हो, रिवाइज कर सकते हो। और साथ ही साथ अभी जो वीकली पीडीएफ्स आई हुई है मई मंथ के लिए, तो सारी वीकली पीडीएफ्स की लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाली हुई है, तो आप वहां जाके डाउनलोड कर लेना एंड वहां से आप रिवाइज कर सकते हो, पढ़ सकते हो।
साथ ही साथ अगर ESIC MTS mains के रिगार्डिंग एक मॉक टेस्ट की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाली हुई है, कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। अगर आपने ये अटेम्प्ट नहीं किया है तो आप अटेम्प्ट जरूर करना। और अगर आपने ESIC SSO के लिए अप्लाई किया हुआ है प्रीलिम्स के लिए, तो इसके लिए भी एक फ्री मॉक टेस्ट की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाली हुई है। ESIC SSO की भी मॉक टेस्ट आप अटेम्प्ट जरूर करना। तो ये थी ESIC के रिगार्डिंग सारी डिटेल्स। इससे जुड़ा अगर आपका कोई भी सवाल होता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। आपने अगर ESIC MTS prelims का एग्जाम दिया तो आप कमेंट करके बताना कि आपने किस स्टेट से एग्जाम दिया था और आपने टोटल कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए थे। और वीडियो को लाइक जरूर करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you.